Okay dear students, last time हम प्रिपरेशन ऑफ Haloalkanes पढ़ रहे थे पिछले वीडियो में, तो उसमें हमने क्या किया था कि अल्कोहल के ऊपर हैलोजन एसिड के एक्शन को पढ़ा था और हेलो अल्केन को प्रिपेयर किया था। तो अब हम जो फास्फोरस हैलाइड्स हैं, यानी PCl3 हो गया, जैसे PCl5 हो गया, PBr3 हो गया, इनके एक्शन को अल्कोहल के ऊपर करेंगे और जो है हेलो अल्केन बना सकते हैं। तो जैसे हमारे पास है C H three C H two O H यानी कि इथेनॉल, इसको PCl5 के साथ ट्रीट करते हैं तो जो OH है वो Cl से रिप्लेस हो जाता है। तो हमारे पास आ जाएगा C H three C H two C L plus H C L plus P O C L three, ठीक है। तो आ, लेकिन अगर PCl5 की जगह आप PCl3 use करेंगे तो प्रोडक्ट तो आपको क्लोरोअल्केन ही मिलेगा, लेकिन साथ में मिलेगा H3PO3। और ये सेम रिएक्शन आप PBr3 और PI3 के साथ भी कर सकते हैं, लेकिन PBr5 या PI5 के साथ नहीं कर सकते, क्योंकि वो जो कंपाउंड होते हैं PBr5 और PI5 वो अनस्टेबल होते हैं, ठीक है। तो ये एक और मेथड है जिसे हम हेलो अल्केन को प्रिपेयर कर सकते हैं बाय एक्शन ऑफ PCl5 और PCl3 on the alcohols, ठीक है। तो इस तरह से हम हेलो अल्केन को प्रिपेयर कर सकते हैं। एक और सिंपल सा है, चूँकि ये बहुत ही सिंपल है तो इसको हम गो थ्रू कर सकते हैं। SOCl2 यानी कि थायनिल क्लोराइड, SOCl2 को थायनिल क्लोराइड कहते हैं। इसको जब अल्कोहल के साथ रिएक्ट करते हैं तो इसका जो क्लोरीन है वो OH को रिप्लेस कर देता है, तो आपके पास क्लोरोअल्केन, सल्फर डाइऑक्साइड और HCl आ जाता है। इसमें सल्फर डाइऑक्साइड गैस और HCl gas जो है ये वेपराइज हो जाती हैं और आपको जो क्लोरोअल्केन मिलता है वो बिल्कुल ही प्योर क्लोरोअल्केन मिल जाता है। तो ये आ, कुछ मेथड थे जिसमें हमने अल्कोहल से, जिसमें हमने अल्कोहल से किसको प्रिपेयर किया, हेलो अल्केन को प्रिपेयर किया। अब हम हाइड्रोकार्बन से प्रिपेयर करने जा रहे हैं। किससे प्रिपेयर करने जा रहे हैं? हाइड्रोकार्बन से। तो हाइड्रोकार्बन से प्रिपेयर करने के लिए हमें क्या करना है कि आप पहले अल्कीन ले लीजिए। जैसे ये अल्कीन है तो ये कौन सी अल्कीन है? इथीन। ये इथीन है। इसको HI के साथ ट्रीट कीजिए। मैकेनिज्म मैं बाद में डिस्कस करता हूं, अभी मैं सिंपली बताता हूं कि डबल बॉन्ड सब्सटेंसेस में, डबल बॉन्डेड Hydrocarbons में जब हम हैलोजन एसिड को ऐड करते हैं और तो एक तरफ H एक तरफ I add हो जाएगा, C H three C H two I आ जाएगा। लेकिन ये जो अल्कीन है सिमेट्रिकल अल्कीन है। सिमेट्रिकल अल्कीन अब क्या होती हैं? सिमेट्रिकल अल्कीन होती हैं जिसमें कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन के साथ जो हाइड्रोजन का नंबर होता है वो इक्वल होता है। जैसे इस कार्बन के साथ देखिए कितने हाइड्रोजन है, दो। इस कार्बन के साथ देखिए कितने हाइड्रोजन है, दो। ठीक है, तो ये सिमेट्रिकल अल्कीन है। सिमेट्रिकल अल्कीन में जब आप हेलोजन एसिड को ऐड करेंगे तो जिस तरफ मर्जी H add कर दीजिए, जिस तरफ मर्जी हेलोजन को ऐड कर दीजिए। तो इस तरफ मैंने सपोज H add कर दिया तो ये मेरे पास सी एच थ्री बन गया। इस तरफ मैंने I को ऐड कर दिया तो ये मेरे पास आ गया C H three C H two I. तो ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी जो है, H I reacts faster than H B R reacts faster than H C L reacts faster than H F. ठीक है, तो लेकिन ये जो अल्कीन था सिमेट्रिकल अल्कीन था। Let us assume कि हमारे पास सिमेट्रिकल अल्कीन नहीं है, अनसिमेट्रिकल अल्कीन है। तो अनसिमेट्रिकल अल्कीन के लिए जो, अ, हमारे पास एग्जाम्पल है वो एक मार्कोनिकॉफ रिएक्शन की होती है और एक Peroxide effect होता है। तो अब हम ट्राई करेंगे अंडरस्टैंड करने की कि मार्कोनिकॉफ एडिशन क्या होती है और मार्कोनिकॉफ एडिशन की हेल्प से हम हेलो अल्केन को कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं। तो पहले मैं आपको रिएक्शन बता देता हूं। जी, ये मेरे पास अनसिमेट्रिकल अल्कीन है। तो पहले मैं बता दूं कि कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन के साथ हाइड्रोजन का नंबर इक्वल नहीं है। इस कार्बन के साथ कितने हाइड्रोजन है? दो। इस कार्बन के साथ कितने हाइड्रोजन है? वन। तो ये क्या हो गई? अनसिमेट्रिकल अल्कीन। इसमें जब आप हेलोजन एसिड को ऐड करोगे तो हेलोजन एसिड का जो नेगेटिव पार्ट है, हेलोजन एसिड का नेगेटिव पार्ट जो है हेलोजन होता है। तो नेगेटिव पार्ट जो है वो कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन के उस कार्बन के साथ अटैच होगा जिसके साथ लेसर नंबर ऑफ हाइड्रोजन है। ठीक है, तो ये जो हेलोजन है इस कार्बन के साथ अटैच होगा और जो हाइड्रोजन है इस तरफ ऐड होगा और जो डबल बॉन्ड है वो सिंगल में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, तो C H three C H double bond C H two, ये एक अनसिमेट्रिकल अल्कीन है, इसका नाम प्रोपीन है। इसमें आप हेलोजन एसिड जैसे कि H C L, H B R, H I को ऐड करेंगे तो मैकेनिज्म हम बाद में डिस्कस करते हैं। तो हेलोजन एसिड का नेगेटिव पार्ट, नेगेटिव पार्ट कौन सा होता है? नेगेटिव पार्ट हेलोजन होता है, यानी हेलाइड आयन होता है, जैसे एच सी एल है तो इसमें जो एच है ये पॉजिटिवली चार्ज्ड है और जो क्लोरीन है ये नेगेटिवली चार्ज है। जैसे एच बी आर है, इसमें हाइड्रोजन जो है वो स्लाइटली पॉजिटिव चार्ज है और जो ब्रोमीन है स्लाइटली नेगेटिव चार्ज है, ऐसे ही एच आई के केस में। यानी कि जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होगी वो नेगेटिवली चार्ज होगा। तो नेगेटिवली चार्ज जो हेलोजन है वो उस कार्बन के साथ अटैच होगा जिस कार्बन के साथ लेसर नंबर ऑफ हाइड्रोजन है। और यहाँ पे लिखा हुआ है एब्सेंस ऑफ Peroxide. तो ये आपको आगे चल के पता चलेगा कि एब्सेंस ऑफ Peroxide हमने यहाँ पे क्यों लिखा है, लेकिन, अ, फिलहाल यहाँ पे मैंने लिखा है एब्सेंस ऑफ Peroxide, यानी ये Peroxide की एब्सेंस में रिएक्शन होता है। क्योंकि, अ, दो, अ, रिएक्शन है हमारे पास जो बहुत ही कॉमन एग्जाम्पल है जब हम हेलोजन एसिड को अनसिमेट्रिकल अल्कीन में ऐड करते हैं। एक होता है मार्कोनिकॉफ रूल, एक होता है एंटी मार्कोनिकॉफ एडिशन। एक होती है मार्कोनिकॉफ एडिशन, एक होती है एंटी मार्कोनिकॉफ एडिशन। जो मार्कोनिकॉफ एडिशन हम पढ़ रहे हैं ये Peroxide की एब्सेंस में होती है, जो एंटी मार्कोनिकॉफ एडिशन पढ़ेंगे वो Peroxide की प्रेजेंस में होती है, इसलिए यहाँ पे स्पेसिफिकली लिखा हुआ है एब्सेंस ऑफ Peroxide. तो मार्कोनिकॉफ रूल की डेफिनेशन क्या बनेगी? डेफिनेशन या रूल जो है वो ये स्टेट करता है कि negative part of addendum, addendum मतलब ऐड होने वाला, is added to that carbon of multiple bond which has got lesser number of hydrogen. But you must keep in mind कि जो ऐड होने वाला सब्सटेंस है ये अनसिमेट्रिकल होना चाहिए, यानी इस पे partial positive partial negative charge होना चाहिए, और जो अल्कीन है ये भी अनसिमेट्रिकल होनी चाहिए, दोनों अनसिमेट्रिकल होनी चाहिए। तो अब मैं इसकी डेफिनेशन को, आ, डिटेल में बताना चाहूंगा। Whenever unsymmetrical reagent, unsymmetrical reagent जैसे एच एक्स है, एच सी एल है, यानी कि जिसके ऊपर पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज होता है, is added to unsymmetrical alkene, negative part of addendum, addendum मतलब ऐड होने वाला substance, goes to that carbon of multiple bond, यहां पे डबल बॉन्ड है, that carbon of multiple bond which has got lesser number of hydrogen is called as Markovnikov rule, and this addition is called as Markovnikov addition. Clear? अब इसका मैकेनिज्म हम पढ़ेंगे और मैकेनिज्म के साथ-साथ हम इसकी, अ, जो है मैकेनिज्म का नाम क्या है, मैकेनिज्म कैसे हुआ और इसकी एग्जाम्पल को हम पढ़ेंगे। तो let's see कि इसका मैकेनिज्म क्या है और इसको कैसे पढ़ना है।
हाँ जी, तो हम मैकेनिज्म पढ़ने जा रहे हैं। तो मैकेनिज्म से पहले मैंने रिएक्शन दोबारा से लिख दिया। ये मेरे पास बेटा अनसिमेट्रिकल अल्कीन है और ये मेरे पास हेलोजन एसिड है, ठीक है। और इसका जो नेगेटिव पार्ट है, यानी ये एच बी आर मैंने जैसे लिया है तो बी आर के ऊपर नेगेटिव चार्ज है, तो नेगेटिव चार्ज उस कार्बन के साथ अटैच होगा जिसके पास क्या है, लेसर नंबर ऑफ हाइड्रोजन। तो हमारे पास जो प्रोडक्ट और एच जो है वो दूसरे कार्बन के साथ चला जाएगा। तो हमारे पास क्या आ गया, two bromo propane, two bromo propane आ गया हमारे पास, ठीक है, क्लियर है। अब इसका मैकेनिज्म, मैकेनिज्म में स्टेप वन में आप पहले अनसिमेट्रिकल अल्कीन को लिख लीजिए। तो ये मेरे पास जो अनसिमेट्रिकल अल्कीन है ये प्रोपीन है, ये प्रोपीन है, ठीक है। और ये जो H plus है ये H B R, H C L, H I से आया है, तो इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है। ये एच बी आर से आया है, जो कि हमने ऊपर एग्जाम्पल एच बी आर के साथ दी है, तो ये एच बी आर से आया है, ये एच प्लस है। तो ये जो डबल बॉन्ड है, मल्टीपल बॉन्ड है, पाई बॉन्ड है, ये हमेशा नेगेटिव चार्ज पॉजिटिव पे अटैक करता है। तो ये हाइड्रोजन के ऊपर अटैक कर रहा है, तो हाइड्रोजन के ऊपर अटैक करेगा तो हाइड्रोजन जो है वो इस कार्बन के साथ चला जाएगा। तो ये हमारे पास आ गया C H three, C H positive, C H three. तो ये जो सेकंड कार्बन है इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ गया, तो ये आपका बन गया सेकेंडरी कार्बोकटाइन जो कि स्टेबल होता है। Now you can ask me कि जो H plus है वो फर्स्ट कार्बन के साथ जा रहा है, सेकंड के साथ क्यों नहीं जाएगा? अगर ये H plus first की बजाय सेकंड कार्बन के साथ चला जाए तो फिर फर्स्ट कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा और वो प्राइमरी कार्बोकटाइन बन जाएगा जो कि स्टेबल नहीं होता। तो सेकेंडरी कार्बोकटाइन जो है वो ज्यादा स्टेबल होता है। तो ये रिएक्शन, ये जो स्टेप वन है ये स्लो स्टेप में होता है, तो आपके पास सेकेंडरी कार्बोकटाइन बन गया। अब H plus तो ऐड हो गया। अब H plus जो है ये इलेक्ट्रॉन की तरफ अट्रैक्ट होता है या नेगेटिव चार्ज की तरफ अट्रैक्ट होता है, तो इसको इलेक्ट्रोफाइल कह दिया। अब इलेक्ट्रोफाइल प्रोपीन में ऐड हो गया या अनसिमेट्रिकल अल्कीन में ऐड हो गया ना, तो मैकेनिज्म का नाम फिर सोचो क्या हो सकता है। मैकेनिज्म का नाम होगा इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन। मैकेनिज्म का नाम क्या होगा? Electrophilic addition.
अब स्टेप टू में क्या होगा? ऑब्वियसली H plus को ऐड कर दिया तो बी आर नेगेटिव को ऐड करना हमने। बी आर नेगेटिव बहुत ही फास्टली इस सेकेंडरी कार्बोकटाइन के ऊपर अटैक कर देगा। सेकेंडरी कार्बोकटाइन के ऊपर अटैक करेगा फास्टली, तो ये बी आर जो है सेकेंड कार्बन के साथ लग गया, तो हमारे पास आ गया टू ब्रोमो प्रोपेन। क्या आ गया? टू ब्रोमो प्रोपेन। तो ये आपका प्रोडक्ट है। तो इसमें मैकेनिज्म का नाम इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन क्यों रखा वो आपको पता है कि स्लो स्टेप में इलेक्ट्रोफाइल ऐड हो रहा था, तो जो पार्ट इलेक्ट्रोफाइल हो चाहे न्यूक्लियोफाइल, वो स्लो स्टेप में ऐड हो, वही मैकेनिज्म का नाम बन जाता है। तो मैकेनिज्म का नाम क्या हो जाएगा? इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन हो जाएगा। अंडरस्टैंड? तो इसीलिए मैकेनिज्म को इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन कहा जाता है। और यहाँ पे कहीं पे भी Peroxide को यूज नहीं किया गया, तो इसलिए हम कहते हैं कि रिएक्शन जो है वो किसकी एब्सेंस में हो रहा है? Peroxide की एब्सेंस में। और जबकि इससे हमने जो अगला रिएक्शन पढ़ना है एंटी मार्कोनिकॉफ या Peroxide effect पढ़ना है, उसमें जो रिएक्शन होता है वो Peroxide की प्रेजेंस में होता है। तो इसलिए यहाँ पे हमने जब रिएक्शन लिखते हैं तो यहाँ पे लिख देते हैं एब्सेंस ऑफ Peroxide, ठीक है। तो इस तरह से हमने हेलो अल्केन प्रिपेयर कर लिया। हम, हमारा बेसिक मोटिव मार्कोनिकॉफ को पढ़ने के साथ साथ ये भी था कि हम क्या करें, हम हेलो अल्केन को प्रिपेयर करें। किससे? अल्कीन से या हाइड्रोकार्बन से। तो अल्कीन हाइड्रोकार्बन ही है ना, तो अल्कीन में हमने एच बी आर को ऐड किया तो हमारे पास टू ब्रोमो प्रोपेन नाम का एक क्या आ गया, हेलो अल्केन आ गया। इस तरह से हमने हेलो अल्केन को प्रिपेयर किया, ठीक है। ऑन the contrary हमारे पास हेलो अल्केन को प्रिपेयर करने का एक और मेथड है हाइड्रोकार्बन से, वो है, उसका नाम है Peroxide effect या खारेश इफेक्ट। इसे एंटी मार्कोनिकॉफ रूल कहते हैं। तो ये इसमें जो रिएक्टेंट यूज कर रहे हैं वो अनसिमेट्रिकल अल्कीन, इसमें जो रिएक्टेंट यूज कर रहे हैं अनसिमेट्रिकल अल्कीन प्रोपीन यूज कर रहे हैं और एच बी आर यूज कर रहे हैं और Peroxide यूज कर रहे हैं। और जो प्रोडक्ट है वो मार्कोनिकॉफ रूल से कॉन्ट्रेरी ऑपोजिट मिला है। यानी मार्कोनिकॉफ रूल में अगर हम प्रोपीन प्लस एच बी आर कर देते तो हमें प्रोडक्ट मिला था टू ब्रोमो प्रोपेन।
लेकिन अगर एंटी मार्कोनिकॉफ में हम ये करते हैं तो हमें जो प्रोडक्ट मिला है वो मिला है वन ब्रोमोप्रोपेन, यानी कि जो ब्रोमीन है फर्स्ट कार्बन पे लगा हुआ है, तो ये वन ब्रोमोप्रोपेन हो गया। ठीक है, तो चूँकि आपका जो रिजल्ट है वो मार्कोनिकॉफ रूल से कॉन्ट्रेरी है, जब आप अनसिमेट्रिकल रिएजेंट को अनसिमेट्रिकल अल्कीन में ऐड करते हो, तो इसीलिए इसको एंटी मार्कोनिकॉफ रूल कहा गया। क्योंकि ये रिएक्शन Peroxide की प्रेजेंस में होता है तो इसलिए इसे Peroxide effect भी कहा जाता है या इसे खारिश इफेक्ट भी कहा जाता है। मैं एक बार आपको दोनों को ना कंपेयर करके दिखा देता हूँ किसी पेपर पे। हाँ जी, मैं आपको ना ये दोनों एक बार कंपेयर करके दिखाता हूँ। ये मैं पहले लिख रहा हूँ मार्कोनिकॉफ एडिशन, ठीक है, ठीक है। तो ये मेरे पास है प्रोपीन और ये मेरे पास है एच बी आर। तो मेरे पास जो प्रोडक्ट आ रहा है C H three C H B R C H three, कौन सा प्रोडक्ट आ रहा है? टू ब्रोमो प्रोपेन। तो इसमें नेगेटिव पार्ट जो है वो कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन के या मल्टीपल बॉन्ड के उस कार्बन के साथ जाएगा जिसके साथ लेसर नंबर ऑफ हाइड्रोजन है। ये मार्कोनिकॉफ एडिशन है। पढ़ा तो आपने इलेवेंथ में हुआ है, लेकिन I don't have any idea कि आपको याद है नहीं याद, चूँकि आप में से बहुत सारे बच्चे मुझसे नहीं भी पढ़े हुए इलेवेंथ स्टैंडर्ड में, तो इसलिए मैं अपनी तरफ से आपको मार्कोनिकॉफ दोबारा से करवा रहा हूँ। अब जो Peroxide effect है, या मैं इसको सीधा एंटी मार्कोनिकॉफ लिखता हूँ, एंटी मार्कोनिकॉफ एडिशन, और इसका एक और नाम मैंने क्या बताया, Peroxide effect बताया और खारिश इफेक्ट बताया। तो इसमें भी मैं सेम रिएक्टेंट ले लेता हूँ, ये मैंने सेम रिएक्टेंट ले लिए। अब मैं इसमें एच बी आर ऐड करता हूँ, पर ये ऐड होगा Peroxide की प्रेजेंस में। किसकी प्रेजेंस में? Peroxide की प्रेजेंस में। तो जो प्रोडक्ट मिल रहा है वो मार्कोनिकॉफ से कॉन्ट्रेरी ऑपोजिट मिल रहा है, यानी आपको जो प्रोडक्ट मिल रहा है वो वन ब्रोमोप्रोपेन मिल रहा है। पहले मिल रहा था टू ब्रोमोप्रोपेन, अब क्या मिल रहा है? वन ब्रोमोप्रोपेन मिल रहा है। क्योंकि आपको वन ब्रोमोप्रोपेन मिल रहा है और पहले टू ब्रोमोप्रोपेन मिल रहा था, मार्कोनिकॉफ एडिशन में टू ब्रोमोप्रोपेन मिल रहा था, लेकिन एंटी मार्कोनिकॉफ एडिशन या Peroxide में वन ब्रोमोप्रोपेन मिल रहा है, यानी उससे कॉन्ट्रेरी मिल रहा है, इसीलिए इसे एंटी मार्कोनिकॉफ रूल कहा जाता है।
हालाँकि दोनों के मैकेनिज्म बिल्कुल डिफरेंट है। मार्कोनिकॉफ एडिशन का मैकेनिज्म मैंने अभी अभी आपको करवाया। मार्कोनिकॉफ का जो मैकेनिज्म था वो क्या था? इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन मैकेनिज्म। लेकिन एंटी मार्कोनिकॉफ एडिशन या Peroxide effect का मैकेनिज्म जो है या खारिश इफेक्ट का जो मैकेनिज्म है वो जो है उसे फ्री रेडिकल एडिशन मैकेनिज्म कहते हैं। क्या कहते हैं? फ्री रेडिकल एडिशन मैकेनिज्म कहते हैं। That is called as free radical addition mechanism. So I am very sure कि ये आपको क्लियर हो गया होगा। तो अब हमने इसका मैकेनिज्म जो है वो पढ़ना है। किसका? Peroxide effect का, यानी कि खारिश इफेक्ट का। तो अब आप इसका मैकेनिज्म पढ़ेंगे। तो मैकेनिज्म का नाम मैंने आपको पहले ही बता दिया कि मैकेनिज्म को फ्री रेडिकल एडिशन कहते हैं, ठीक है। तो इसमें जो Peroxide ले रहे हैं हम, उसका formula C six H five C O O twice, इसे बेंजोइल Peroxide कहते हैं। Is called as benzoyl peroxide, ठीक है। जो Peroxide मैं बार बार वर्ड यूज कर रहा हूं वो क्या है? बेंजोइल Peroxide है। तो जो Peroxide effect है या एंटी मार्कोनिकॉफ है वो बेंजोइल Peroxide की प्रेजेंस में होता है, बेंजोइल Peroxide की प्रेजेंस में होता है। और मैकेनिज्म का नाम है फ्री रेडिकल एडिशन मैकेनिज्म। इसके तीन स्टेप्स हैं, chain initiation, chain propagation and chain termination. तो पहले हम चेन इनिशिएशन को पढ़ते हैं। ये जो C six H five C O O है, ट्वाइस है, इसको ऐसे करके लिख देते हैं C six H five C O O O O C C six H five, दो बार हो गया ना, देखो कैसे, C six H five C O O एक बार हो गया, फिर C six H five C O O दूसरी बार हो गया, दो बार हो गया, इसको ओपन करके लिख दिया। तो इसकी हीट करने पे होमोलिटिक क्लीवेज हो जाती है। होमोलिटिक क्लीवेज मतलब बॉन्ड जो है दो एग्जैक्टली इक्वल पार्ट में डिवाइड कर जाता है, एक इलेक्ट्रॉन जो है इस ऑक्सीजन पे चला जाता है और एक इलेक्ट्रॉन जो है वो इस ऑक्सीजन पे चला जाता है। ये जो एरो दिखाए हुए हैं पूरे नहीं है, इनको फिश एरो कहते हैं, कर्व्ड एरो है। तो इसका मतलब है कि एक इलेक्ट्रॉन इस ऑक्सीजन पे चला जाएगा, एक इलेक्ट्रॉन इस ऑक्सीजन पे चला जाएगा। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, ये बॉन्ड जब बीच में से टूट जाएगा तो हमारे पास क्या आ जाएगा, हमारे पास आ जाएगा C six H five C O O, ये इलेक्ट्रॉन है, ये जो आपको डॉट नजर आ रहा है ना, ये इलेक्ट्रॉन है, ये ट्वाइस हो गया। ट्वाइस क्यों, एक ये वाला हिस्सा हो गया एक ये वाला हिस्सा हो गया, दो मिल गए ना, और ये बीच में से ब्रेक कर गया। ये अनस्टेबल है, ये अनस्टेबल है, तो डेफिनेटली अनस्टेबल होने की वजह से इसमें से ये जो दो कार्बन डाइऑक्साइड्स हैं वो बाहर निकल जाएँगे और ये जो इलेक्ट्रॉन है वो सी सिक्स एच फाइव पे शिफ्ट कर जाएगा, इसके दो, और ये फ्री रेडिकल है। फ्री रेडिकल्स ऐसे रिएक्टिव इंटरमीडिएट्स होते हैं जिनमें ऑड इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होता है। तो ये फ्री रेडिकल है, इसमें ऑड इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, ठीक है। तो अब सी सिक्स एच फाइव जो है एक रिएक्टेंट एच बी आर के साथ रिएक्ट करेगा, तो ये एच बी आर की क्लीवेज कर देगा, होमोलिटिक फिशन कर देगा। जो एच है वो एक इलेक्ट्रॉन के साथ सी सिक्स एच फाइव के साथ जुड़ेगा और C six H five, C six H six बन जाएगा और एक इलेक्ट्रॉन ब्रोमीन पे शिफ्ट कर जाएगा, तो ब्रोमीन फ्री रेडिकल बन जाएगा। ये चेन इनिशिएशन में होता है। तो I am sure कि आपको यहाँ तक पता चल गया होगा कि चेन इनिशिएशन में ब्रोमीन फ्री रेडिकल जो है वो कैसे ब्रोमीन फ्री रेडिकल के साथ ये बन गया। ओके, ब्रोमीन फ्री रेडिकल हमारा बन गया चेन इनिशिएशन के साथ। तो स्टेप वन में चेन इनिशिएशन हुई, जो बेंजोइल Peroxide था वो दो हिस्सों में ब्रेक कर गया। हमारे पास two C six H five C O A O O electron यानी कि फ्री रेडिकल जो फर्दर ब्रेक करके two C six H five free radical plus two carbon dioxide. अब फिर C six H five free radical H B R की होमोलिटिक फिशन कॉज करता है, तो ब्रोमीन फ्री रेडिकल बन गया, ठीक है। तो ये था chain initiation step. No doubt के प्लस वन में हाइड्रोकार्बन के चैप्टर में ये है, यस, ये मैं आपको डेलिबरेटली रिपीट करा रहा हूँ। मुझे नहीं पता किन बच्चों के पास नोट्स पुराने पड़े हुए हैं, किन के पास बुक्स हैं, किन के पास नहीं है, तो इसलिए इसको करवाया जा रहा है। अब चेन प्रोपिगेशन यानी कि रिएक्शन प्रोग्रेस करेगा।
कौन से दो रिएक्टेंट हम यूज कर रहे थे एंटी मार्कोनिकॉफ में या Peroxide effect में? एक प्रोपीन यूज कर रहे थे, एक एच बी आर यूज कर रहे थे। तो एच बी आर को तो हमने चेन इनिशिएशन में यूज किया और ब्रोमीन फ्री रेडिकल बना दिया। अब चेन प्रोपिगेशन में ए और बी, चेन प्रोपिगेशन जो सेकंड है स्टेप, इसको दो पार्ट में फर्दर डिवाइड कर दिया ए और बी में। प्रोपीन, ब्रोमीन फ्री रेडिकल, तो ये पाई बॉन्ड दो इलेक्ट्रॉन का बना होगा ना, एक इलेक्ट्रॉन इस इलेक्ट्रॉन के साथ, ब्रोमीन के इलेक्ट्रॉन के साथ कंबाइन करके C H two B R बना देगा और एक इलेक्ट्रॉन इस कार्बन पे शिफ्ट कर जाएगा, सेकेंडरी फ्री रेडिकल बन जाएगा। वाइस वर्सा नहीं पॉसिबल, अगर वाइस वर्सा करेंगे तो प्राइमरी फ्री रेडिकल बनेगा। तो जो सेकेंडरी फ्री रेडिकल होता है वो ज्यादा स्टेबल होता है, तो जो ज्यादा स्टेबल होता है वही बनता है। जैसे secondary carbocation was more stable than primary carbocation. अब सेकेंडरी फ्री रेडिकल बन गया, अब फिर से एच बी आर हमारे पास है reactant, one of the reactant, और ये इलेक्ट्रॉन फिर से इसकी होमोलिटिक फिशन कॉज करेगा और एच जो है इसके साथ, इस कार्बन के साथ जुड़ेगा, इस इलेक्ट्रॉन और एच अपने इलेक्ट्रॉन के साथ, क्योंकि एच और बी आर के बीच में जो बॉन्ड है उसमें भी दो इलेक्ट्रॉन है, एक इलेक्ट्रॉन ब्रोमीन पे शिफ्ट कर जाएगा, एक इलेक्ट्रॉन एच के पास है, एच अपने इलेक्ट्रॉन के साथ सी एच के इलेक्ट्रॉन के साथ जुड़ के सी एच टू बना देगा। तो ये आपके पास आ गया वन ब्रोमो प्रोपेन, प्रोडक्ट बन गया, प्रोडक्ट बन गया। अब रिएक्शन की टर्मिनेशन होनी है। टर्मिनेशन में जितने भी फ्री रेडिकल हैं, जैसे ये ब्रोमीन फ्री रेडिकल है, ये आपस में कंबाइन करके बी are to बना देंगे, और भी जितने फ्री रेडिकल आलतू फालतू होंगे वो सारे आपस में कंबाइन कर जाएँगे। अब मैं आपको फाइनली ये चीज बताना चाहता हूं कि ये रिएक्शन सिर्फ और सिर्फ Peroxide की प्रेजेंस में होता है, ये रिएक्शन सिर्फ और सिर्फ एच बी आर के साथ होता है। क्या? Yes, you heard me correctly. ये रिएक्शन सिर्फ और सिर्फ, ये जो Peroxide effect है, सिर्फ और सिर्फ एच बी आर के साथ होता है। ये H C L, H F, H I किसी के साथ नहीं होता। तो ये क्वेश्चन अराइज होता है माइंड में कि ऐसा क्यों होता है। म-, मेरे नोट्स में तो मिल जाएगा आपको ये क्वेश्चन, अगले पेज पे मिल जाएगा, लेकिन मैं आपको यहां से बता देता हूं। देखिए, जब ये रिएक्शन एच बी आर के साथ करते हैं तो चेन प्रोपिगेशन में जो स्टेप ए और बी है दोनों एक्सोथर्मिक होते हैं, यानी कि एनर्जी रिलीज करते हैं, और जो एक्सोथर्मिक रिएक्शन होते हैं वो रिएक्शन को फेवर करते हैं और स्पॉन्टेनियस रिएक्शन होता है।
तो इसलिए रिएक्शन एच के साथ ही होता है सिर्फ। तो फिर क्या H C L, H F और एच आई के साथ क्यों नहीं होता? उन जो बाकी के हेलोजन एसिड हैं H C L, H F, H I, उनमें ये प्रॉब्लम है कि या तो स्टेप ए या स्टेप बी एंडोथर्मिक हो जाता है, या ओवरऑल चेन प्रोपिगेशन जो है ओवरऑल ही एंडोथर्मिक हो जाता है, जो कि रिएक्शन को फेवर नहीं करता, इसलिए बाकी हेलोजन एसिड के साथ ये रिएक्शन जो है वो पॉसिबल नहीं है। तो सिर्फ और सिर्फ एच बी आर के साथ होता है। तो इस पूरे, अ, मैकेनिज्म में आपने देखा कि फ्री रेडिकल एड्स हो रहे हैं, तो इसीलिए मैकेनिज्म का नाम क्या होना चाहिए? फ्री रेडिकल एडिशन मैकेनिज्म। ठीक है, अब मैं आपको मार्कोनिकॉफ एडिशन और Peroxide effect के बीच में डिफरेंसेस बता दूँ बेटा। तो ये देखिए डिफरेंसेस हैं मार्कोनिकॉफ एडिशन और Peroxide effect के बीच में डिफरेंसेस हैं। मार्कोनिकॉफ एडिशन में जब रिएक्शन किया प्रोपीन का एच एक्स के साथ, यानी कि हेलोजन एसिड के साथ, तो जो हेलोजन है वो, वो आपका लगेगा सेकंड कार्बन के साथ। ठीक है, सेकंड कार्बन के साथ, यानी कि उस कार्बन के साथ जिसके साथ लेसर नंबर ऑफ हाइड्रोजन है। और Peroxide effect में ये जो हेलोजन है ये लगेगा फर्स्ट कार्बन के साथ, ठीक है, यानी कि उस कार्बन के साथ मल्टीपल बॉन्ड वाले कार्बन को देखना होता है, कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन को, उस कार्बन के साथ जिसके साथ मोर नंबर ऑफ हाइड्रोजन है। तो ये वन ब्रोमो प्रोपेन हो गया। और मार्कोनिकॉफ एडिशन में क्या हो गया? टू हेलो प्रोपेन। अब इसमें, अ, Peroxide effect में मैंने वन ब्रोमो प्रोपेन क्यों बोला? क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ एच बी आर के साथ होता है। और मार्कोनिकॉफ एडिशन में मैंने टू हेलो प्रोपेन क्यों बोला? क्योंकि ये एच सी एल के साथ भी हो सकता है, एच बी आर के साथ भी और एच आई के साथ भी हो सकता है। ठीक है, ये पहला डिफरेंस है। दूसरा डिफरेंस है कि मार्कोनिकॉफ एडिशन सिर्फ और सिर्फ Peroxide की, आ, आ, एब्सेंस में होता है और Peroxide effect सिर्फ और सिर्फ Peroxide की प्रेजेंस में होता है। और मैकेनिज्म दोनों का डिफरेंट है। मार्कोनिकॉफ एडिशन का मैकेनिज्म इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन मैकेनिज्म है और Peroxide effect का मैकेनिज्म जो है फ्री रेडिकल एडिशन मैकेनिज्म है। So I am very sure this is very clear to you. ठीक है, तो मार्कोनिकॉफ एडिशन में आपको टू हेलो प्रोपेन मिलेगा और Peroxide effect में two, uh, sorry, one bromo propane मिलेगा। ठीक है, सो, ये था आपका आज का lecture Markovnikov addition and peroxide effect. इसको बार बार सुनिए, कोई प्रॉब्लम हो तो आप मुझसे फ़ोन पे कनेक्ट कर सकते हैं या नोट्स को रीड कीजिए, नोट्स में आपको ज़्यादा क्लियर हो जाएगा और भी ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। ठीक है, thank you very much, have a nice day.